जय हिंद आप सभी को, स्वागत है आपका Tejas NCC Army चैनल में। सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो आज के वीडियो में मैं A certificate exam model paper upload कर रहा हूं, जो कि 2021 एग्ज़ाम के लिए होगा। इसके पहले भी मैंने दो मॉडल पेपर अपलोड कर दिया है। और मैं आपको बता दूं कि Tejas N C C army dot com जो कि वेबसाइट का लिंक है, आप लोग गूगल पर सर्च करेंगे Tejas N C C army dot com, उस पर भी NCC Exam का ए सर्टिफिकेट का मॉडल पेपर अपलोडेड है और टॉपिक वाइज नोट्स भी अपलोडेड है। अगर आप टॉपिक वाइज नोट्स भी आपको याद करना बहुत ही ज़रूरी है, जो कि सबसे मोस्ट वीवीआई है। मतलब टॉपिक वाइज आप याद कर लेते हो तो मैक्सिमम क्वेश्चन आप सॉल्व कर लोगे, मतलब कि एट्टी टू नाइन्टी परसेंट। और फिर आप मॉडल पेपर भी ज़रूर याद करोगे, क्योंकि ये सर्टिफिकेट का क्वेश्चन चेंज नहीं होता लगभग हर साल, मतलब कुछ दस बीस क्वेश्चन मात्र चेंज होते हैं, बाकी सारे सेम रहते हैं। एग्जाम बहुत ईजी होता है। और आप लोग अपने दोस्तों को भी बताएंगे Tejas NCC army YouTube channel के बारे में, वेबसाइट के बारे में। और Tejas NCC Army नाम से मैंने ऐप भी क्रिएट किया, बहुत सारे कैडेट डाउनलोड भी किए हैं। तो Play Store पे अभी ऐप शो नहीं कर रहा, तो मैंने ऐप का लिंक वेबसाइट में ऐड कर दिया है, आप लोग वहाँ से ऐप भी डाउनलोड कर लेंगे और आप लोग वेबसाइट को फॉलो कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन आंसर। फर्स्ट का ए, इनमें से ड्रिल का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन आप लोग देख लेंगे, तो मैं केवल आंसर बताऊंगा। ड्रिल का उद्देश्य होता है बियरिंग और टर्नआउट ठीक करना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बी, मार्चिंग के दौरान दाहिने मुड़ का वर्ड ऑफ कमांड किस पैर पर दिया जाता है? तो ये बाएं पैर पर दिया जाता है। आप लोग ऑप्शन भी देख लिया करेंगे, ऑप्शन में वीडियो में मैं ऑप्शन नहीं बताऊंगा, नहीं तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, डेढ़ दो घंटा टाइम लग जाएगा। नेक्स्ट है सी, विश्राम पोजीशन में पैरों की एड़ी से एड़ी का फासला होता है, तो ये बारह इंच होता है। नेक्स्ट है डी, वर्ड ऑफ कमांड कितने प्रकार का होता है? तो ये दो प्रकार का होता है। नीचे में देखिए आंसर है, मैंने क्वेश्चन और आंसर दोनों साथ में बताया हुआ है ताकि आपको किसी प्रकार की परेशानी ना हो। तो वर्ड ऑफ कमांड दो प्रकार का होता है। नेक्स्ट है ई, निकट लाइन कमांड कब दिया जाता है? तो ये निरीक्षण के बाद और मार्च पास्ट से पहले दिया जाता है। नेक्स्ट है Part two, question number two, सही जवाब चुने। इसका ए, कौन सा टारगेट ग्रुपिंग और जीरोइंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो one into figure one into one target का टारगेट ग्रुपिंग और जीरोइंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है B, point two two rifle का वजन कितना है? तो ये सिक्स पॉइंट टू वन है, यानी ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट है C, point two two deluxe rifle की लंबाई है, तो डिलक्स की लंबाई फोर्टी थ्री इंच होती है, ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट है डी, हथियार रखने की जगह को कहा जाता है, तो जहाँ पर हथियार रखा जाता है उसे कोत कहते हैं। नेक्स्ट है ई, इंसास राइफल के मैगजीन में कितने राउंड आता है? तो इंसास राइफल के मैगजीन में ट्वेंटी राउंड आता है। इसका आंसर इधर नीचे में है, ट्वेंटी राउंड। नेक्स्ट है F, S L R rifle का लंबाई होता है, तो इस क्वेश्चन में कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, तो इसका हो जाएगा फोर, ऑप्शन नंबर फोर, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है जी, एच ए टी का मतलब है, तो इसका मतलब होता है holding, aiming and trigger operation. तो ऑप्शन फर्स्ट होगा इसका सही आंसर। आप लोग देख लो नीचे में आंसर है, holding, aiming and trigger operation, option first. Next है एच, रेंज पर फायर किन किन ग्रुपों में बनाया जाता है? तो रेंज पर fire butt group and firing group में बनाया जाता है, ऑप्शन थर्ड होगा सही आंसर। नेक्स्ट है आई, इंसास राइफल का वजन खाली मैगजीन के साथ होता है, तो ये थ्री पॉइंट सिक्स के जी होता है, यानी ऑप्शन थर्ड होगा सही आंसर, three point six K G. Next है जे, डिलक्स राइफल का कुत्तर होता है, तो ये पॉइंट टू टू इंच होता है, ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट है के, एनसीसी कैडेट्स को फायरिंग कराने के उद्देश्य को लिखें, मतलब ये लिखने वाला आंसर है, इसमें आपको पॉइंट सिस्टम में आंसर बताना है। एनसीसी कैडेट को फायरिंग कराने का क्या उद्देश्य है, तो इसका आंसर होगा फर्स्ट पॉइंट, कैडेट्स को फायरिंग से होने वाले डर को दूर करना। सेकंड, फायरिंग के सिद्धांतों के बारे में जानकारी देना। और थर्ड पॉइंट, ज़रूरत पड़ने पर देश के सेना के काम आना, यानी कि देश की सेवा करना सिखाना। नेक्स्ट है पार्ट थर्ड, क्वेश्चन नंबर थ्री, सही और गलत लिखें। फर्स्ट क्वेश्चन, हाथ मिलाने से एड्स फैलता है, तो ये गलत है। सेकंड, मलेरिया कम्युनिकेबल डिजीज है, तो ये भी गलत है। थर्ड, रोजाना स्नान करना एक गलत आदत है, तो ये भी गलत है। फोर्थ, कैंसर जानलेवा बीमारी है, ये सही है। फिफ्थ क्वेश्चन, एक स्वस्थ पुरुष का हृदय बहत्तर से अस्सी बार धड़कता है, इसका कुछ पार्ट नीचे हो गया है, तो ये सही है। सिक्स, विटामिन डी हमें दूध, मक्खन, अंडा, प्रोटीन और मछली से मिलता है, तो ये भी गलत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, मिलान करें हैं, सही मिलान करें। इधर one two three four five में दिया हुआ है प्राकृतिक आपदा, मानव निर्मित आपदा, हिरोशिमा, एन वन एच वन और आपदा प्रबंधन। और इधर ए बी सी डी ई में swine flu nineteen forty five, medical aid, आग और बाढ़। तो फर्स्ट है प्राकृतिक आपदा, तो बाढ़ एक प्राकृतिक आपदा है, तो फर्स्ट का ई हो जाएगा। इसका आंसर मैंने नीचे में बताया हुआ है, आप लोग देख सकते हो, फर्स्ट का ई। सेकंड है मानव निर्मित आपदा, तो आग एक मानव निर्मित आपदा है, सेकंड का डी। नेक्स्ट है हिरोशिमा, तो वहाँ पर 1945 में बम गिराया गया था, तो थर्ड का बी हो जाएगा। नेक्स्ट है four, N one H one, इसका हो जाएगा ए, फोर का A, N one H one swine flu में टीका लगाया जाता है। अब बच गया फिफ्थ में आपदा प्रबंधन, तो आपदा प्रबंधन का सी हो जाएगा, मेडिकल एड। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, सही जवाब चुने, यानी ऑप्शनल। ए, वृंदावन गार्डन कहाँ स्थित है? तो ये मैसूर में है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट है बी, काजीरंगा नेशनल पार्क किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है? तो यह दरियाई घोड़ा के लिए प्रसिद्ध है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट सी, भारत के राष्ट्रपिता के नाम से जाने जाते हैं, तो राष्ट्रपिता से हम लोग महात्मा गांधी को जानते हैं, तो सही आंसर ऑप्शन टू। डी।
भारत के पहले राष्ट्रपति का नाम बताना है। तो भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तो ऑप्शन टू होगा सही आंसर। नेक्स्ट ई, जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था? तो ये अमृतसर में हुआ था, यानी ऑप्शन थर्ड होगा सही आंसर। एफ, चौदह नवंबर को मनाया जाता है। चौदह नवंबर को बाल दिवस मनाया जाता है, option four. Question number G, विश्व योग दिवस मनाया जाता है। तो विश्व योग दिवस 21 जून को हर साल मनाया जाता है। सही आंसर होगा option two. Next question number H, दो अक्टूबर को मनाया जाता है। तो दो अक्टूबर को गांधी जयंती मनाते हैं। ऑप्शन फर्स्ट होगा सही आंसर। नेक्स्ट आई, मुंडन समारोह है। तो ये हिंदू धर्म रिवाज है। सही आंसर ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है जे, भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो केंद्र शासित प्रदेश की संख्या आठ हो गई है। इसमें अभी मैं ऑप्शन ठीक कर दूंगा, इसमें मिस्टेक हो गया है, नौ था, नौ हो गया था, लेकिन अभी आठ हो गई है क्योंकि दादर नगर हवेली और दमन दीव एक हो गया। नेक्स्ट है के, भारत में कुल कितने राज्य हैं? तो भारत में कुल अट्ठाईस राज्य हैं। सही answer option four. Next L, Bharat का सबसे छोटा राज्य है। तो सबसे छोटा राज्य गोवा है। ऑप्शन थर्ड होगा सही आंसर। नेक्स्ट एम, सामाजिक कार्य में हम लोग करते हैं। तो सामाजिक कार्य में हम लोग रक्तदान करते हैं। सही answer option first. Next N, दहेज प्रथा के विरोध में अधिनियम कब बनाया गया? तो यह उन्नीस सौ इकसठ में बनाया गया था। सही answer option third. Question number O, प्रधानमंत्री रोजगार योजना है। तो यह एक गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। सही answer option first. Next question number P, Beti Bachao Beti Padhao योजना कब शुरू किया गया? तो यह 22 जनवरी 2015 को शुरू किया गया था। सही आंसर ऑप्शन फर्स्ट। आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखेंगे क्योंकि सारे क्वेश्चन मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। क्यू, समस्या का मतलब होता है। इसका आंसर होगा ऑप्शन थर्ड, समस्या का मतलब बेहिसाब समाधान खोजना होता है।
Next question number R, CBI का मतलब होता है, तो सीबीआई का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। सही आंसर होगा option first, central bureau of investigation. Next है एस, पानी का स्रोत है, तो इसमें तीनों ही सही आंसर है, यानी होगा ऑप्शन फोर, इनमें से सभी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टी, इनमें से पानी के शुद्धिकरण का तरीका है, तो टी का भी तीनों ऑप्शन सही है, यानी इसका सही आंसर होगा ऑप्शन फोर, इनमें से सभी। नेक्स्ट है यू, इनमें से फर्स्ट एड इक्विपमेंट है, तो इसका आंसर भी होगा ऑप्शन फोर, इनमें से सभी। नेक्स्ट है भी, बर्न केस में हेड इंजरी को परसेंटेज दिया जाता है, तो बर्न केस में हेड इंजरी को नाइन परसेंट दिया जाता है। सही आंसर ऑप्शन दो। नेक्स्ट है डब्ल्यू, फीवर नापने के यंत्र को कहते हैं, तो बुखार थर्मोमीटर से नापा जाता है, यानी फीवर को थर्मोमीटर से नापते हैं। सही आंसर ऑप्शन दो। नेक्स्ट है एक्स, फ्रैक्चर कितने प्रकार के होते हैं, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट, फ्रैक्चर दो प्रकार का होता है। नेक्स्ट वाई, ट्रैकिंग कैंप में आता है, तो ट्रैकिंग कैंप में बाई फुट चलना होता है, इसका आंसर होगा option third. Next Z, Mount Everest कहाँ स्थित है, तो यह नेपाल में स्थित है। सही आंसर ऑप्शन थर्ड। अब ए फिर से रिपीट कर रहा है, मीराबाई कौन से खेल से संबंधित है, तो मीराबाई वेट लिफ्टिंग खेल से संबंधित है। सही answer option third. Next B, यह रिपीट कर रही इसलिए ए ए ए बी लिखा गया है। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन है, तो उनका नाम जुनको ताबिया है। सही आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट है सी, पहला अर्जुन अवार्ड कब दिया गया था, तो यह उन्नीस सौ इकसठ में दिया गया था। सही आंसर ऑप्शन दो। Next question number D, space में जाने वाली पहली भारतीय महिला कौन है, तो स्पेस में जाने वाली पहली भारतीय महिला कल्पना चावला है। सही answer option first. Next E, Bharat का राष्ट्रीय खेल है, तो भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है। सही आंसर ऑप्शन दो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एफ, इनमें से कौन सा एडवेंचर स्पोर्ट्स नहीं है, तो शूटिंग एक एडवेंचर स्पोर्ट्स नहीं है। सही answer option two. Next G, इनमें से कौन सा सामान ट्रैकिंग पर इस्तेमाल किया जाता है, तो ट्रैकिंग पर रॉक सैक का इस्तेमाल किया जाता है। सही आंसर होगा ऑप्शन फोर।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, पूरा नाम लिखे यानी फुल फॉर्म लिखना है। Question number A GCI, तो जीसीआई का फुल फॉर्म होता है girls cadet instructor. Right side में देखिए आंसर बताया हूँ। B A N O associate NCC officer होता है। सी में है सी ए टी सी, इसका होगा combined annual training camp. D में है ए टी सी, तो ए टी सी का होता है full form annual training camp. और ई में है डी जी एन सी सी, तो इसका होता है director general national cadet corps. Next है क्वेश्चन नंबर सेवन, अपने बटालियन के कमांडिंग ऑफिसर का नाम लिखे। तो आप लोग अपने सीओ साहब का नाम लिख देंगे रैंक के साथ, कर्नल रैंक लगाएंगे। नेक्स्ट है एट, प्राथमिक उपचार यानी फर्स्ट एड से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर होगा किसी आकस्मिक घटना या रोग से पीड़ित होने वाले व्यक्ति की डॉक्टर के पहुंचने से पहले या हॉस्पिटल ले जाने से पहले दी गई चिकित्सा को प्राथमिक उपचार यानी फर्स्ट एड कहते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, एड्स से आप क्या समझते हो, इसके रोकथाम के क्या उपाय हैं? तो इसका आंसर होगा एड्स का पूरा नाम एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम और यह बीमारी एचआईवी वायरस से होती है। यह मनुष्य शरीर के प्रतिरोधक क्षमता को कमजोर कर देता है। अब इसके रोकथाम के उपाय देखते हैं। फर्स्ट पॉइंट, यौन संबंध के समय निरोध का उपयोग करें। सेकंड पॉइंट, हमेशा नई सिरिंज का इस्तेमाल करें। थर्ड, जांच किया हुआ रक्त ही ग्रहण करें। नेक्स्ट है पार्ट फोर, क्वेश्चन नंबर टेन, सही गलत चुने। ए, एक सेक्शन में इंसास राइफल आठ होता है, तो ये गलत है। बी, सेक्शन फॉर्मेशन आठ प्रकार का होता है, तो ये भी गलत है। सेक्शन फॉर्मेशन छः प्रकार का होता है। क्वेश्चन नंबर सी, उन्नीस सौ बासठ में इंडो पाक युद्ध हुआ था, तो ये भी गलत है। क्वेश्चन नंबर डी, उन्नीस सौ निन्यानवे में कारगिल युद्ध हुआ था, तो ये सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ई, उन्नीस सौ बहत्तर में चीन से युद्ध हुआ था, तो ये भी गलत है। एफ, भारत के पहले रक्षा मंत्री बलदेव सिंह थे, तो ये सही है। क्वेश्चन नंबर जी, एक सेक्शन में सात जवान होते हैं, तो ये गलत है। एक सेक्शन में दस जवान होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, मिलान करें। इधर one two three four five में दिया है arrowhead L M G twenty rounds thirty degree और यूगोस्लाविया, और इधर A B C D E में attention position section formation one INSAS rifle और point two two inch rifle. तो फर्स्ट है एरोहेड, तो एरोहेड फॉर्मेशन क्या है? सेक्शन फॉर्मेशन का एक पार्ट है। तो फर्स्ट का हो जाएगा बी, आप लोग आंसर देख लो, इधर नीचे में है। सेकंड है एलएमजी, तो एलएमजी का हो जाएगा वन। थर्ड है ट्वेंटी राउंड्स, तो इंसास राइफल के मैगजीन में ट्वेंटी राउंड्स आता है, तो थर्ड का हो जाएगा डी। नेक्स्ट है फोर्थ में थर्टी डिग्री, तो अटेंशन पोजीशन में दोनों एड़ियों के बीच का एंगल थर्टी डिग्री होता है, तो फोर्थ का हो जाएगा ए। बच गया फिफ्थ यूगोस्लाविया, तो point two two inch rifle Yugoslavia देश का बना है, तो भी का हो जाएगा ई। नीचे में आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, खाली स्थानों को भरें। क्वेश्चन नंबर ए, इंडिया का new navigation of graded satellite का नाम है। इसका आंसर इधर नीचे में बताया हूँ, उसका नाम है I R N S S one. Next B number question देखते हैं, भारत और चीन बॉर्डर में पास का नाम है। क्वेश्चन नंबर बी, इसका आंसर होगा नथुला ला पास। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सी, भारत ने सेना का पहला सर्जिकल स्ट्राइक एक्शन कब किया? तो इसका आंसर होगा सी का उनतीस सितंबर 2016 को। नेक्स्ट है question number D, North Korea के प्रेसिडेंट का नाम है। तो आप लोग इसका नाम सर्च कर लेंगे, वैसे मैंने बता दिया है, इसका आंसर होगा किम जोंग उन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ई, भारत के सी ओ ए एस का नाम है, यानी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का। तो इसका आंसर होगा जनरल मनोज मुकुंद नरवाने। अभी फ़िलहाल चीफ ऑफ स्टाफ है। आप लोग जब भी इस वीडियो को देखेंगे आप लोग सर्च कर लेंगे लेटेस्ट में। नेक्स्ट है एफ, विश्व के सात अजूबा में से तीसरा अजूबा कौन सा है? तो एफ का आंसर होगा टेम्पल ऑफ आर्टेमिस। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर जी, पाकिस्तान का राष्ट्रपति का नाम है। तो इसे भी आप लोग लेटेस्ट में सर्च कर लेंगे, बट अभी आरिफ अलवी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एच, भारत के रक्षा मंत्री का नाम है। तो फिलहाल भारत के रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी हैं। आप लोग गूगल पर सर्च कर लेंगे लेटेस्ट। नेक्स्ट है question number I, section formation कितने प्रकार का होता है? तो ये छः प्रकार का होता है। आई का होगा सिक्स। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पूरा नाम लिखें यानी फुल फॉर्म बताना है। ए है जेसीओ, तो जेसीओ का होता है जूनियर कमीशन ऑफिसर। बी है सीटीओ, सीटीओ का फुल फॉर्म होता है केयर टेकर ऑफिसर।
C M M G, M M G का फुल फॉर्म होता है medium machine gun. D M H, इसका होता है military hospital. E L M G, L M G का फुल फॉर्म होता है लाइट मशीन गन। और एफ इंसास, इंसास का फुल फॉर्म होता है Indian small arm system. Next है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सही जवाब चुने। इसका एन आर्म्ड फोर्सेज का प्रमुख होता है, तो तीनों सेनाओं का प्रमुख प्रेसिडेंट होता है यानी राष्ट्रपति। तो सही answer option third. Question number B, सेना में कुल कमांड हेडक्वार्टर हैं। सेना में कुल सात कमांड हैं। सही आंसर ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट है question number C, deputy chief of army staff का रैंक होता है, तो वो लेफ्टिनेंट जनरल का होता है। सही आंसर ऑप्शन दो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर डी, एसएम का मतलब होता है, तो एसएम मतलब होता है सेना मेडल। सही आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट है ई, एनडीए कहाँ पर है? तो एनडीए खड़गवासला पुणे में है, तो सही आंसर होगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है एफ, जीपीएस का मतलब है, तो जीपीएस का मतलब होता है ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम। तो सही आंसर होगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर जी, उत्तर और वास्तविक उत्तर के बीच का कोण, तो उसको ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम बोलते हैं, सॉरी उसको मैग्नेटिक वेरिएटर बोलते हैं। यहाँ पर मिस्टेक हो गया है, इसका आंसर होगा मैग्नेटिक वेरिएटर, नहीं तो आप लोग एक बार अपने पीआई स्टाफ से पूछ लेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एच, दो प्रकार का प्रिज्मेटिक कंपास है, तो कंपास दो प्रकार का होता है, ड्राई और लिक्विड। सही आंसर होगा option first, dry and liquid. Next है आई, मानचित्र के ऊपर खड़ी लाइन जिनके क्रम सही बाएं से दाहिने को है तो उसे स्टिंग लाइन कहते हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन टू। तो आज के वीडियो में इतना ही, आपका मॉडल पेपर फर्स्ट समाप्त हुआ। वीडियो को आप लोग लाइक कीजिए और जानकारी कैसी लगी कमेंट करके बताएं, और कोई डाउट हो तो भी कमेंट करें, और वीडियो को इसका लिंक अपने अपने ग्रुप में शेयर तो कर ही दे अपने बटालियन के ग्रुप में, और अपने सारे फ्रेंड्स जूनियर सीनियर को Tejas NCC army YouTube channel app और Tejas N C C army dot com website के बारे में भी जानकारी दें। आप लोग Tejas N C C army dot com Google पर सर्च करेंगे और वहाँ पर इस सर्टिफिकेट का मॉडल पेपर अपलोडेड है और सारे टॉपिक वाइज नोट्स अपलोडेड है, जो कि याद करना बहुत ही ज़रूरी है। तो आप लोग प्रिपरेशन करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।